Welcome to my channel. So आज हम लाए हैं R15m and Royal Enfield 2018 to 20 model standard Bullet. तो, तो आज हम इन दोनों का कंपैरिजन करेंगे कि क्या क्या फ़र्क है इन दोनों में। वैसे वो पुराना है, अभी न्यू वाले में थोड़े चेंजेस आए हैं जो कि बेटर चेंजेस हैं। तो अभी कर लेते हैं, स्टार्ट करते हैं हम अपने चैनल का। इन दोनों में से बेटर लुक किसकी है, तो ऑब्वियसली <laughs> हाँ, इसमें कोई कमेंट्स नहीं है कि कौन ज़्यादा अच्छा है कौन नहीं है। So obviously R15m looks के मामले में अच्छा है, बुलेट की भी अच्छी है, बट कंपैरिजन के मामले में ऑब्वियसली टॉप करता है इसको। नेक्स्ट पॉइंट पे हम आ जाते हैं जो कि सबके लिए एक मेजर पॉइंट रहता है कि प्राइसिंग। सो R15 जो एम न्यू वाला भी जो चल रहा है 2023 और 24 मॉडल, उसकी प्राइसिंग है one lakh ninety five thousand ex showroom, ये ऑन रोड प्राइस नहीं है। एंड जो Royal Enfield स्टैंडर्ड है अभी न्यू लुक्स में आया है, बट मेरे को ये वाली लुक्स थोड़ी ज़्यादा अच्छी लगती थी, तो इसकी प्राइसिंग है वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड के अराउंड। सर्विस कॉस्ट जो कि मेजर है, क्योंकि ये पूरी लाइफ ही जब तक आप यूज़ कर रहे हो bike को तो तब तक होती रहेगी। तो सीधी सी बात है, कोई वो नहीं है। आर वन फाइव की सर्विस जो है सस्ती है, बट इसकी सर्विस थोड़ी महंगी है क्योंकि इसमें दो से तीन लीटर के बीच में इंजन ऑयल आता है, जो कि प्राइसिंग अराउंड से पहुंच जाता है पंद्रह सौ के अराउंड पहुंच जाता है, बारह तेरह सौ ऐसा कुछ प्राइस है। बट इसमें ऐसा नहीं है, बारह तेरह सौ में लेबर चार्ज भी हो जाता है, प्लस इंजन ऑयल चेंज हो जाता है, प्लस ऑयल फिल्टर जो चेंज हो जाता है। तो सर्विस थोड़ी सी इसकी सस्ती है। बाकी और जो काम है थोड़े बहुत महंगे हैं, बट सर्विस कॉस्ट की हम सिंपल की तरफ जाएंगे तो ऑब्वियसली आर वन फाइव बेटर है। सो, हम जब भी bike भगाते हैं तो उसमें मेजर रोल रहता है bike को रोकने का भी। तो ब्रेक्स की तरफ आ जाता हूँ। ब्रेक्स Royal Enfield में कभी भी अच्छी नहीं आई है अपने प्राइस सेगमेंट में। सबसे गंदी ब्रेक मुझे लगता है Royal Enfield में ही आती है। On the other hand dual channel ABS मिलता है, यहाँ पे डिस्क मिलती है, बट इधर ऐसा नहीं है, आपको ड्रम्स ब्रेक मिलती है। और ये देखिए कैसी ब्रेक्स हैं ये, और अगर आप इनको लगाते हो एटी नाइन्टी पे तो ऐसा लगता ही नहीं है कि ब्रेक दबाई है, तो आपको गियर से भी कंट्रोल करना पड़ जाता है bike. सो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम जाएंगे, वो है कि बिल्ड क्वालिटी, जो कि इंडिया में सबसे ज़्यादा चाहिए होती है इंडियन लोगों को, क्योंकि आपको पता है कि कैसे हमारे रोड्स हैं। तो बिल्ड क्वालिटी की तरफ हम जाए हैं तो ये मेटल मेटलिक पार्ट्स आते हैं मैक्सिमम इसमें, ये मैक्सिमम सब कुछ ही मेटल में है। But on the other hand ये कोई फाइबर है, मैक्सिमम फाइबर ही दिया गया है, तो ऐसा है कि अगर ये गया तो एक बार ही टूट जाएगा। वैसे वो भी टेढ़ा हो जाएगा, स्क्रैच लग जाएंगे, स्क्रैच किसी में ऐसा नहीं है कि नहीं लगेंगे, बट ये टूट जाएगा, वो टूटेगा नहीं। इसका ऐसा है कि थोड़ा बेंड तो अच्छा हो जाता है, बट फिर भी बिल्ड क्वालिटी Royal Enfield की अच्छी है। एनी डे Royal Enfield की बिल्ड क्वालिटी और bike से अच्छी है। पावर की तरफ हम आते हैं अब, तो आर वन फाइव आता है नाइनटीन पी एस की बी एच पी के साथ and around fourteen to fifteen torque के साथ। But on the other hand इधर ऐसा नहीं है, ट्वेंटी वन पी एस की पावर है and twenty eight N M torque है। बट बुलेट आपने देखा होगा रेस में हारता क्यों है, तो मैं उसका आपको चीज़ बताता हूँ। Power to weight ratio, power to weight ratio हमेशा ही bike में वेरी करती है, क्योंकि इसका वेट है one forty eight, one fifty two, on the other hand ये वन एट्टी एट के अराउंड वेट पड़ जाता है इसका। तो उसकी वजह से क्या है कि इसको अपने ही वेट की वजह से इसको जो टॉप स्पीड करने में, सॉरी जल्दी भागने में दिक्कत आती है। सो नेक्स्ट पॉइंट है कि हमें मीटर कंसोल में क्या क्या मिलता है। वैसे इतना लोगों को ये कुछ ज़्यादा मैटर नहीं करता है कि इसमें ऐसा मीटर है तो हम bike नहीं लेंगे <laughs> बट कोई बात नहीं, मैं हमें बता देता हूँ। इसमें काफ़ी एक्स्ट्रा फीचर्स हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल है, क्विक शिफ्टर है, स्लिपर क्लच है, काफ़ी स्मूथ क्लच है। देखो मैं एक उंगली के साथ ऐसे प्रेस कर दूंगा <laughs> ये काफ़ी स्मूथ है, बट दूसरी साइड ऐसा नहीं है, क्लच काफ़ी हार्ड है। तो इसमें आपको आरपीएम लिमिटर मिल जाता है, स्पीड मिल जाती है, फ्यूल बताया जाता है एंड ट्रिप सेट हो जाते हैं, टाइम बताया जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है। But on the other hand हम Royal Enfield में देखते हैं क्या क्या मिलेगा हमें। तो इसमें हमें किलोमीटर्स रनिंग बता रही है, एम्प मुझे नहीं लगता है कि इतना ज़्यादा ज़रूरी है bike में। स्पीडोमीटर मिलता है एंड लाइट्स के जो कंट्रोल हैं, न्यूट्रल हो गया, लाइट हो गया एंड इंडिकेटर्स, that's it. इसके बाद आगे आपको कुछ भी नहीं मिलता है। सो, अभी हम सुनेंगे दोनों का एग्जॉस्ट नोट और बताना मेरे को आपको कौन से वाले की साउंड ज़्यादा बेटर लगी। तो पहले हम आर वन फाइव स्टार्ट करेंगे। सो, ये है इसका ऐसा कुछ एग्जॉस्ट नोट, जस्ट ऐसा कुछ नहीं है कि थोड़ा अलग साउंड आता है, just as a normal one fifty one two hundred C C की जैसी साउंड है, ज़्यादा कुछ अट्रैक्टिव साउंड नहीं है। सो, ये थी इसकी साउंड, काफ़ी ज़्यादा अनोइंग लग रही है, bend pipe and this short silencer Punjab. Uh, मुझे ये पब्लिक प्लेस में बिल्कुल चीज़ पसंद नहीं है, आप भी प्लीज़ मत करें, लोग गालियाँ मारते हैं, बहुत गंदी गंदी गालियाँ मारते हैं, तो प्लीज़ ये ना करें क्योंकि हार्ट पेशेंट्स भी होते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा ऐसे चला रहे हो इसको आप तो इतने ज़्यादा अनोइंग क्या कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है।
मतलब कंडीशन है, अगर तो हम सिटी में रहते हैं तो तो हमारे को आर वन फाइव, क्योंकि सिटी वाले थोड़ी बड़ी bike प्रेफर करते हैं वैसे भी, और उधर रोड वगैरह भी।
हाँ जी,
अगर हम गांव वगैरह में रहते हैं ऐसे एक्चुअली जैसे पंजाब में कहते हैं गेड़ी शब्द जो है हमारा, गेड़ी मारने के लिए तो हमारे लिए हमारा
हाँ सही बात है, गेड़ी के लिए वो है और हाईवे क्रूजिंग के लिए ये है, या कॉर्नर करने आपको, बट एनी डे गेड़ी के लिए Royal Enfield बेटर रहेगा।
वही बात है ना।
<laughs> तो अगर आप गेड़ी के शौकीन हैं, लोकल चलाना है तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा है, टूरिंग के लिए आपको फिर स्टॉक रखना पड़ेगा इसको। तो ये था हमारा आज का comparison R one five M and three fifty Royal Enfield Bullet Standard. Five fifty भी आता था ये पहले, बट अभी बंद हो गया है वो।
पर 350 बेटर है मेरे अकॉर्डिंग। एंड uh, ऐसे ही व्लॉग्स और भी आते रहेंगे, तो आप मेरे को बताओ आपको कौन सा bike अच्छा लगता है। मेरे अकॉर्डिंग यही है कि अगर तो आपको पावर अच्छी चाहिए, पावर दोनों में बेटर है, बट लॉन्ग लॉन्ग के लिए पावर अच्छी चाहिए, शॉर्ट के लिए इसकी पावर अच्छी है, बट एवरेज भी देखनी है आपको तो average any day R one five ज़्यादा बेटर देगा। एंड टूरिंग वगैरह करनी है अगर आपको ऐसे पोस्चर का कोई दिक्कत नहीं है तो ये बेटर है। पोस्चर का दिक्कत है या मतलब जैसे कि दिन में आपको 300 किलोमीटर तक चलानी है, 200 किलोमीटर चलानी है, तो Royal Enfield थोड़ा कंफर्टेबल रहेगा और पीछे बैठने में भी बंदा जो है वो कंफर्टेबल रहता है। उधर ऐसा नहीं है, सीट काफ़ी छोटी है और कुशनिंग भी नहीं है उसमें ज़्यादा। सो प्राइस ऑलमोस्ट सेम है, तो आपकी चॉइस हो सकती है कि आप कौन सा bike बाय करना चाहते हैं। तो रिक्वायरमेंट के हिसाब से है, मैं क्लियरली बताऊं तो अगर आपको जस्ट bike चाहिए एक कि हाँ महंगा bike लेना है, बट उसको उसकी टॉप स्पीड आपके लिए मैटर नहीं करती है, पावर मैटर नहीं करती है, पावर अच्छी है ऑलरेडी, स्टिल उसकी पावर थोड़ी सी अच्छी है, टॉप स्पीड अच्छी है, गेयरिंग की टॉप स्पीड अच्छी है, तो आप Royal Enfield हो अगर आपको लोकल में चलाना है bike. बट अगर आपको ऐसा है कि राइड्स करनी है, संडे राइड्स, फन राइड्स करनी है, तो ये अच्छा है, सिटी के लिए अच्छा है। गांव में जैसे भाई ने बताया कि गांव वगैरह के लिए एनी डे ये बेटर रहेगा, क्योंकि ये रफ एंड टफ bike है, इसका ऐसा नहीं है रोड ख़राब होएंगे तो काफ़ी दिक्कतें फेस करनी पड़ सकती है आपको, तो आपकी रिक्वायरमेंट हो सकती है। बुलेट के लिए ऐसा मैं आप सीधा बोलूँगा, अगर आप एक bike देख रहे हो दो से तीन लाख के बीच या डेढ़ से ढाई लाख के बीच में, तो एनी डे आंख बंद करके आप Royal Enfield खरीद सकते हो। बट उधर थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा, पोस्चर, पेलियन, खर्चे, सेंसिटिव है bike काफ़ी, इधर ऐसा नहीं है, तो इसको bike को खरीद सकते हो आप। तो यही था आज का मेरा कंपैरिजन। तो आप मेरे को बताओ कि आपको कौन सी bike अच्छी लगती है एंड आपको किस पॉइंट पे कौन सी bike ज़्यादा बेटर लगती है। तो ऐसे ही vlogs और भी आते रहेंगे, तब तक के लिए वीडियो को LIKE करें, COMMENT करें और अपना रिव्यू बताएं एंड शेयर भी करें, प्लस सब्सक्राइब ज़रूर करें। काफ़ी लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, स्टिल वीडियोस देखते रहते हैं। <laughs> तो ठीक है, tata, bye bye, stay tune till next vlog.